कप्तान रोहित सर्मा ने ऐसे किया उदास विराट कोली का सपोर्ट जिल छुलेगा ये वीडियो टेम एंडिया को संचूरियन में दक्सन अफरीगा के खिलाफ 28 दिसंबर को तीसरे टेस्ट में पारी और 32 रनों से हार मिली इस दोरान विराट कोली ने संचूरियन टेस्ट की दुषरी पारी में 82 गेंदोपर 60 रन की पारी खेल कर अकेले किला लडाने की कोशिश की संचूरियन टेस्ट में विराट कोली ने 60 रन और सुमन गेल ने 26 रन बना कर आउट हुए टीम के अन्य खिलाडी दहाई का आंकडा भी नहीं छू सके इस मैच में विराट कोली जब आउट होकर पवेलियन लोट रहे थे तो ड्रेसिंग रूम की और आते हुए वो काफी उदास दिखे लेकिन तभी ड्रेसिंग रूम के करीब आता देख कप्तान रोहित सर्मा ने विराट कोली के साथ कुछ ऐसा किया जिसकी सोचल मेडिया पर खूब तारिफ हो रही है दरहसल कप्तान रोहित सर्मा ने विराट कोली की पारी की ताली बजाकर होंसला बढ़ाया और उनकी पिक थपथपाई जिसको लेकर लोग काफी तारिफ कर रहे हैं कप्तान रोहित सर्मा की के उदास हुए विराथ कोली को किस तरह से रोहित सर्मा होसला देते दिख रहे हैं इससे पहले मैच में विराट कोली के कैने पर रोहित सर्मा ने मैच में एक DRS भी लिया था जिसकी खूब तारिफ हुई थी अब टीम इंडिया साउस अपरीगा के खिलाप अगला टेस्ट मैच तीन जनवरी से केप टाउन में खेलने उतरेगी इस मैच को जीतकर टीम इंडिया चाहेगी कि सीरिज एक एक से बराबरी कर ले